इस वीडियो के अंदर हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं एक नॉर्मल Shared Hosting या फिर एक LMS Hosting, यानी कि learning management system, किसके लिए कौन सा सूटेबल है और इन दोनों में क्या-क्या डिफरेंसेस है। इन दोनों ही पॉइंट्स को हम काफ़ी ज़्यादा डिटेल में इस वीडियो के अंदर जानेंगे और किसमें क्या बेनिफिट मिलता है आपको। किसी को अपनी कंपनी शुरू करनी है, कोई फ्रीलांस का काम कर रहा है, वेब डिज़ाइनिंग डेवलपमेंट कर रहा है, तो कौन सा उसके लिए सूटेबल होगा। और किसी को अपने school, college, educational institution, coaching, इन सब की वेबसाइट को अगर लाइव लेकर के आना है तो उन्हें कौन सी होस्टिंग सूटेबल रहेगी। तो आज की वीडियो के अंदर हम लोग यही डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आज के वीडियो के अंदर मैं यहाँ पे कंसीडर कर रहा हूँ डोमेन रेसर को। वेबसाइट है DomainRacer डॉट कॉम। यहाँ पे आपको डोमेन नेम, Web Hosting के सर्विसेज मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ वेबसाइट पे आओगे तो पहला ही हाईलाइट है 16 क्रॉस फास्टर स्पीड आपको मिनिमम मिलेगी, मैक्सिमम बहुत ज़्यादा जा सकती है ये। नीचे अगर आप स्क्रॉल करोगे तो बेसिकली यहाँ से आप अपने लिए डोमेन नेम सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। अभी हम चलते हैं Web Hosting पेज की तरफ और बेसिकली यहाँ जो आप देखोगे वो Shared Hosting है। हम इसका कंपैरिजन करने वाले हैं LMS Hosting के साथ। यहाँ पे आपको क्या मिलता है Shared Hosting के अंदर डोमेन रेसर के केस में। पहली बात तो ये लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और साथ में आपका प्योरली एसएसडी का डिस्क स्पेस है। एसएसडी काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है। अगर आपने इवन अपने कंप्यूटर में भी हार्ड ड्राइव और एसएसडी को यूज़ किया हो तो आपको पता होगा एसएसडी बहुत ज़्यादा फास्ट होता है और इन दोनों का कॉम्बिनेशन आपकी वेबसाइट को 20 टाइम्स फास्टर बनाता है और वो जल्दी लोड हो जाता है। इसी के साथ साथ आपको H T T P S connection free मिलता है, जो कि आपका एस एस एल सर्टिफिकेट या आपका लॉक का सिंबल जो होता है, ये सारे कस्टमर को मिलेगा जो इनमें से कोई भी प्लान यहाँ पे ऑप्ट करे। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो Shared Hosting के अंदर बेसिक प्लान जो है ना, ये फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से स्टार्ट होता है, जो कि एडवांस तक आपका two forty nine rupees per month तक जाता है। बेसिक वाले में क्या मिलता है आपको, एक वेबसाइट आप बना सकते हो, एक जी बी की स्पेस मिलेगी, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ मिलेगी, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है वो सब में है। अब ये ईमेल एड्रेस क्या होगा, जैसे कि आपने बाय किया अमन डॉट कॉम, तो info at the rate Aman dot com, H R at the rate Aman dot com, owner at the rate Aman dot com, कुछ ऐसा क्रिएट करना है तो दस क्रिएट कर सकते हो। ये पहला प्लान उनके लिए सूटेबल है जिन्हें स्कूल या कॉलेज के प्रोजेक्ट को ऑनलाइन लेकर के आके टीचर्स को दिखाना है। सस्ते में आपका काम हो जाएगा, पाँच छः सौ सात आठ सौ के अंदर अंदर आपका पूरा का पूरा काम जो है वो बन जाएगा। कोई रियलिटी में भी वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आना चाहता है तो बिल्कुल लेकर के आ सकता है, बट एक चीज़ आप ध्यान रखें, यहाँ पे एक जी बी की स्पेस मिलेगी और बैंडविड्थ की भी लिमिटेशन है। तो मैं पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से ये रिकमेंड करता हूँ कि अगर सच में वेबसाइट को ऑनलाइन लाना है किसी अपने काम के, बिजनेस के, तो पर्सनल प्लान ज़्यादा सूटेबल होगा। क्यों?
क्योंकि इसमें सारा ही कुछ आपको अनलिमिटेड दिया गया है और यहाँ पे आप हर चीज़ अनलिमिटेड क्रिएट कर सकते हो, वेबसाइट आप एक होस्ट कर सकते हो। अगर तीन वेबसाइट को होस्ट करना है तो सिल्वर प्लान आपके लिए सूटेबल है, one sixty nine rupees per month है। और अगर आप IT industry में रह करके काम कर रहे हो या फ्रीलांस हो, वेब डिज़ाइनिंग डेवलपमेंट का काम शुरू कर चुके हो, करने का सोच रहे हो, अपनी कंपनी स्टैब्लिश करने का सोच रहे हो, तो आप वेबसाइट्स बनाओगे लोगों की, उसको ऑनलाइन लेकर के आओगे, तो हर एक के लिए सेपरेट होस्टिंग नहीं खरीदोगे। यहाँ पे आप डोमेन रेसर का एडवांस्ड प्लान खरीद सकते हो, हैवी ट्रैफिक वेबसाइट्स के लिए बहुत बढ़िया है ये। इसमें आपको डोमेन नेम भी फ्री मिल जाएगा, एक डोमेन नेम, और अनलिमिटेड वेबसाइट होस्ट कर सकते हो, जितने मर्जी वेबसाइट आप इसके अंदर होस्ट कर सकते हो, और बाकी सारी चीज़ें आपको इनमें सेम मिलेंगी। इन तीनों में एक और एडवांटेज है कि प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है, जिसकी मार्केट कॉस्ट 49 डॉलर्स पर मंथ है, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली thirty six thirty seven hundred rupees per month है। तो वो भी आपको इन तीनों ही प्लान में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो ये मैंने आपको बता दिया, ये कॉलेज स्कूल के प्रोजेक्ट्स के लिए, ये रियल वेबसाइट के लिए सूटेबल है, ये तीन वेबसाइट के लिए, और यहाँ पे अनलिमिटेड वेबसाइट्स के लिए। आप किसी के ऊपर भी चेकआउट पे क्लिक करके इसको प्रोसीड करके बाय कर सकते हो। अब हम बात करते हैं LMS Hosting की। देखिए, LMS का मतलब होता है learning management system. अगर आपको एक वेबसाइट बनाना है लेकिन वो स्पेसिफिकली वीडियो शेयरिंग टाइप का है, कुछ लर्निंग वाला प्लेटफॉर्म है, जैसे यूडेमी के ऊपर कोर्स बिकता है आपका, कोर्सेरा के ऊपर कोर्स बिकता है, बायजू है, अनअकैडमी है, जहाँ पे लोगों को लाइव पढ़ाया जाता है और साथ में रिकॉर्डेड वीडियो को भी वहाँ पे रखा जाता है। अब ये आपके ऊपर है, आप उसे फ्री ऑफ कॉस्ट देना चाहते हो या बेच करके पैसे कमाना चाहते हो अपने अपने कोर्सेज को। इन चीज़ों के लिए स्कूल की वेबसाइट, कोचिंग की वेबसाइट, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट, जहाँ टीचिंग का एक मेन मोटिव है, यहाँ पे डोमेन रेसर का LMS Hosting यानी कि learning management system का होस्टिंग बहुत ज़्यादा सूटेबल है और आपका खर्चा ये काफ़ी ज़्यादा बचाएगा। ऑलमोस्ट आपका 70% कॉस्ट यहाँ पे बच जाएगा और सिर्फ 30% अमाउंट खर्च के आप पूरी की पूरी चीज़ यहाँ पे गेन कर लोगे। प्रीमियम वीडियो प्लेटफॉर्म यहाँ फ्री मिलेगा। अब ये कैसे सेटअप करना है, क्या होता है, इसके ऊपर भी डिटेल्ड वीडियो मेरी बनी हुई है। डिस्क्रिप्शन में आपको इस वीडियो का लिंक दूंगा जहां पे आप ऑनलाइन कोचिंग या पढ़ाने के लिए पूरी वेबसाइट को रेडी कर सकते हो। यहाँ पे आपको प्रीमियम वीडियो प्लेटफॉर्म फ्री मिलता है, फोर्टी नाइन डॉलर पर ईयर इसकी फीस है, आपको पे नहीं करना है। लाइव पढ़ा सकते हो, कोर्स बेच सकते हो, quiz, games, attendance, enrolment, exam conduct करना है, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे आप बहुत ईजिली कर सकते हो। आप कहोगे LMS के लिए होस्टिंग क्यों बाय करें अलग से, नॉर्मल होस्टिंग के ऊपर भी तो LMS बन ही जाता है। बिल्कुल बन जाता है। LMS के लिए बहुत सारे वर्डप्रेस के प्लगइन्स अवेलेबल है, बहुत सारे हैं पॉपुलर वाले, उन्हीं में से एक है ट्यूटर LMS। आप उसका फ्री वर्जन भी यूज़ कर सकते हो, एट ए टाइम आप उसका पेड वर्जन भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि पेड में हमेशा ज़्यादा एडवांटेज आपको देखने को मिलता है। फ्री वाले में क्या होता है, आप अपनी वेबसाइट्स को यूट्यूब, गूगल ड्राइव, इन सब के ऊपर होस्ट करते हो, तो अगर आप ऐसा करोगे तो यहाँ पे आपको ब्रांडिंग देखने को मिलेगा।
ये देख पा रहे हो आप इस चीज़ को, इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो मैं उस यूट्यूब चैनल के ऊपर चले जाऊंगा। टाइटल दिख रहा है, यूट्यूब की ब्रांडिंग दिख रही है। अगर आपका नॉर्मल वीडियो होगा या कोई भी वीडियो है बेसिकली, तो यहाँ पे सजेशंस भी तो आते हैं यूट्यूब के वीडियोस के, जो कि सूटेबल नहीं है। लोग ये सोचेंगे कि यूट्यूब के कोर्स के लिए, फ्री वीडियोस के लिए पैसे ले लिए हमसे, और ये ब्रांडिंग का इम्पैक्ट भी ख़राब करता है। ठीक, वहीं दूसरी तरफ इस होस्टिंग में आपको प्राइवेट वीडियो सॉल्यूशन प्लेटफॉर्म मिलता है, जिसकी क्वालिटी आप देखो इन दोनों के बीच में डिफरेंस, और वाइट लेबल्ड सर्विस मिलेगी आपको, कोई यूट्यूब नहीं, कुछ नहीं, यहाँ पे प्योरली वाइट लेबल्ड सर्विस आपको मिलेगा। ये देख पा रहे हो आप यहाँ पे इन दोनों के बीच में काफ़ी डिफरेंसेस है। अगर मैं इस वीडियो को पॉज करूँ तो आप क्वालिटी देखो, इसकी क्वालिटी एनहेंस होके बेटर आया है। सैचुरेशंस वगैरह, कलर कॉम्बिनेशंस आपको इस कंपैरिजन में ये ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगा और कोई यूट्यूब की ब्रांडिंग नहीं है। तो पहला डिफरेंस तो ये हो गया। इस केस में यूट्यूब वाले केस में आपको यूट्यूब की ब्रांडिंग, बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलेंगे, सजेशन देखने को मिलेंगे, प्रीमियम चीज़ें नहीं मिलेंगी। यहाँ पे यूट्यूब की ब्रांडिंग नहीं होगी, जो ब्रांडिंग आपको दिखाना है भाई दिखाओ, कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं होगा, सजेशंस नहीं आएंगे दूसरे बेकार वीडियोज़ के, दूसरे चैनल्स के, प्रीमियम क्वालिटी होगी, कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, और वीडियो प्लेयर भी आपको मिल जाता है, प्लस उसकी सिक्योरिटी मिल जाती है। और क्या है यहाँ पे, ट्यूटर LMS, जो कि वर्डप्रेस का एक प्लगइन है। अगर एक वेबसाइट के लिए चाहिए है तो साल का $149 का खर्चा आएगा आपका, ऑलमोस्ट ये आपका 10-11 हज़ार का अमाउंट है, वो भी इसी पैक के अंदर इंक्लूड करके आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। ये ट्यूटर LMS के ज़रिए आप क्या कर सकते हो ये मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ। इसको हम फिलहाल नीचे स्क्रॉल करते हैं। आप खुद से कंपैरिजन कर सकते हो कि मार्केट में ऑलरेडी जो LMS Hosting आपको प्रोवाइड कर रहे हैं उनके क्या कॉस्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, और जो डोमेन रेसर आपको प्रोवाइड कर रहा है उसमें क्या आपको एक्स्ट्रा मिलता है, तो आप कंपैरिजन कर सकते हो। ठीक है, कॉस्ट की हम बात करते हैं। सिंगल वेबसाइट का खर्चा आएगा आपका, अनलिमिटेड का स्टोरेज है पहली बात। LMS का लाइसेंस यहाँ पे फ्री मिलेगा, वरना आपको अलग से $150 का खरीदना पड़ेगा। SSL certificate, light speed की टेक्नोलॉजी फ्री ऑफ कॉस्ट है। प्राइवेट वीडियो सॉल्यूशन $49 वाला फ्री है। इन सब का कॉम्बिनेशन ध्यान दे, होस्टिंग, SSL certificate, ये सारी चीज़ें आपको $104, $104 के अंदर मिल जाएगी। अगर आप नॉर्मल होस्टिंग के अंदर ट्यूटर LMS खरीदने जाओगे तो होस्टिंग का खर्चा अलग आएगा और साथ में $150 का खर्चा अलग आएगा, लेकिन यहाँ पे $104 के अंदर वो मिल जाता है। अगर 5 वेबसाइट की रिक्वायरमेंट हो तो $144 में आपका काम बन जाएगा। और डिटेल के लिए आप यहाँ पे बाय पे क्लिक कर सकते हो और एक डोमेन नेम जो आपको चाहिए हो उसको चेक करके आगे बढ़ेंगे, क्योंकि करंटली हमें यहाँ पे डिटेल्स को चेक करना है। तो यहाँ पे आपके सामने डिटेल है, एक website NVMe SSD unlimited storage, ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट SSD आपका होता है।
दो जी बी की रैम मिलेगी, मार्केट में लोग आपको आधा जी बी रैम देंगे, पाँच सौ एम बी, सात सौ M B. Private video platform आपको मिल जाएगा, LMS मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, बेसिकली ये वन फोर्टी नाइन डॉलर वाला, इतने क्रॉस की आपको स्पीड मिल जाएगी, बैकअप फ्री मिलेगा, तो इन अ केस वेबसाइट हैक हो जाए, कोई इशू आ जाए तो आप बैकअप से रिकवरी कर सकते हो। DomainRacer की स्पेशल गाइड आपको मिल जाती है और सिक्योरिटी के लिए फायरवॉल के अंदर इम्यूनिफाई 360 और एस एस एल सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है। तो ये इसका कंप्लीट डिटेल है, ये आप यहाँ पे इसको चेक कर सकते हो। तो ये नॉर्मल यूज़र्स के लिए ठीक है जिनको वेबसाइट्स पे ही काम करना, लेकिन ये एकेडमिक्स के लिए, लर्निंग मैनेजमेंट्स के लिए, उनके लिए ज़्यादा बेटर है। और अगर हम डॉलर टू I N R करें तो वन ज़ीरो फोर डॉलर आपका बनेगा सात हज़ार सात सौ। ये थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होगा अकॉर्डिंग टू डॉलर का प्राइस फ्लक्चुएशन। तो इतने में आपका एक साल का काम बन जाएगा और आप काफ़ी ज़्यादा कमा सकते हो इससे। तो ये मेरी वो वेबसाइट है जो कि मैंने LMS Hosting को यूज़ करके बनाया था और यहाँ पे ऑनलाइन पढ़ाया जा सकता है और सारे डिटेल्स यहाँ पे मैं आपको चेक कराता हूँ। अगर मैं अपने वर्डप्रेस इंटरफेस में आ जाऊँ, इसका ट्यूटोरियल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि कैसे मैंने इस वेबसाइट को क्रिएट किया है। एक चीज़ आप नोटिस करोगे, ट्यूटर LMS का जो आपका फ्री वाला होता है ना बाय डिफ़ॉल्ट किसी और होस्टिंग में, वहाँ पे गेट प्रो का एक ऑप्शन आता है और अगर आप एड ऑन पे क्लिक करोगे तो ये फीचर्स जो है ना ये आपको अलग से बाय करना पड़ता है और ये काफ़ी महंगा पड़ जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देख पा रहे हो, बाय नाउ बाय नाउ ये लिखा हुआ है, तो ये आपको बाय करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने DomainRacer का LMS Hosting बाय किया है यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको प्रो वर्जन मिलता है और प्रो वर्जन के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं। और अब अगर मैं आपको एड ऑन्स पे क्लिक करके दिखाऊं तो ये सारा देख रहे हो आप, जो भी आपको यूज़ करना हो आप टिक लगा सकते हो और बाय नाउ का ऑप्शन यहाँ से हट जाएगा। आप एनरोलमेंट करा सकते हो, स्टूडेंट के ग्रेड बुक बना सकते हो, रिपोर्ट कार्ड्स बना सकते हो, गूगल मीट के ज़रिए क्लास ले सकते हो, जूम के ज़रिए लाइव क्लास ले सकते हो, रिकॉर्डेड वीडियो डाल सकते हो, पैसे ले करके पूरे के पूरे कोर्स को आप सेल कर सकते हो, क्विज करा सकते हो, गेम करा सकते हो, असाइनमेंट करा सकते हो, यहाँ पे एग्जाम्स कंडक्ट कर सकते हो, कोर्स ख़त्म होने के बाद सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा बच्चों को और बहुत सारे डिटेल्स यहाँ पे अवेलेबल है। आप इन सारी ही चीज़ों को यूज़ कर सकते हो। तो ये डिफरेंस होता है आपका एक नॉर्मल Shared Hosting का और LMS learning management system के होस्टिंग का। उम्मीद करता हूँ आप बहुत डिटेल में समझ चुके होंगे कि कौन सी होस्टिंग कौन से काम के लिए सूटेबल है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी और आपको समझ में आ चुका है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.